हाय फ्रेंड्स, आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो यहाँ पर हमने बॉयल किया हुआ आलू लिया है और इसका छिलका मैंने निकाल दिया है। तो इसे हम मसल लेंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं पाव मसाला। तो यहाँ पर मैंने पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच तेल। तो तेल मैंने सरसों का डाला है। आप जो भी किचन में यूज करते हैं वो तेल भी आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने बारीक कटा हुआ लहसुन लिया है, बारीक कटा हुआ हरा मिर्च लिया और बारीक कटा हुआ मैंने प्याज लिया, बारीक कटा हुआ मैंने यहाँ टमाटर लिया है। तेल हमारा गर्म हो गया है, तब हम इसमें धीरे धीरे डालते जाएँगे। तो यहाँ पर मैंने प्याज को डाला है और इसे हम एक मिनट के लिए मिला लेते हैं। तो एक मिनट हो गया है तो इसमें हम टमाटर को डाल देते हैं और इसे भी हम मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमने दो मिनट तक टमाटर को भी मिला लिया। तो इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मैंने यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर डाला है और थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें गोल की जीरा का पाउडर और इसे हम मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमने स्वाद अनुसार नमक भी डाला है और सबको हम मिला लेते हैं। तो यहाँ पर हमने अच्छे से मसालों को मिला लिया है। तो इसमें हम डालेंगे मसला हुआ आलू और इसे डालकर हम अच्छे से इसे मिला लेते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से मिला लिया है। तो हमें मसालों को तीन से चार मिनट तक मिलाना था, तो मैंने इसे मिला लिया है। तो इसमें हम डालेंगे एवरेस्ट का गरम मसाला। मैंने बिल्कुल थोड़ा सा डाला है। ये देखिए, एवरेस्ट का गरम मसाला मैंने डाला है और अच्छे से हम इसे मिला लेते हैं। मैंने यहाँ पाव भाजी का मसाला नहीं डाला है, इसमें सिर्फ मैंने गरम मसाला डाला है। तो मैं, मैंने अच्छे से इसे मिला दिया है। तो इसमें मैंने बारीक कटा हुआ धनिया डाला है और इसे भी हम मिला लेते हैं और गैस को हम बंद कर देते हैं और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हमने पाव लिया है, तो पाव को हम तोड़ लेते हैं। ऐसे अलग-अलग भागों में। तो यहाँ पर हमने अलग-अलग भागों में कर लिया है और यहाँ पर हमने आलू मसाला लिया है। तो पाव को हमें ऐसे चाकू से बीच से काटना है, ये देखिए, और इसी तरह से हम सारे पाव को काट लेंगे।
तब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके मसालों को भरेंगे। तो हमें इस तरह से चम्मच से थोड़ा थोड़ा लेकर और इसे दाबते हुए ही भरना है ताकि ये निकले ना। तो इस तरह से आप चम्मच से इसे दबा दबा कर भरें और हाथ से इसे अच्छे से एक बराबर कर लें। और इसी तरह से हम सारे पाव को हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने पाव को तैयार कर लिया है और पैन को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया। तो इसमें हम डालेंगे तेल। आप चाहे तो इसे बटर या तो घी किसी में भी इसे आप सेक सकते हैं। तो मैंने यहाँ रिफाइंड तेल डाला है। तो हम तेल गर्म हो गया तो हम एक एक करके इस तरह से पाव को डालेंगे। तो अब हम इसे दूसरी तरफ़ पलट लेते हैं और इसे इसी तरह उलट पलट कर सेक लेंगे। तो यहाँ पर पाव है जो अच्छे से सेका गया है तो हम इसे निकाल लेते हैं। और सेम तरीके से मैं फिर से सेक लेती हूँ। जब भी आप पाव को सेकिएगा तो बिल्कुल ही मीडियम गैस पर सेकिएगा। तो यहाँ पर हमने मिक्सचर लिया है। तो ये मार्केट का मिक्सचर है। तो इसे हम पाव को इस तरह से चारों तरफ़ से घुमाते घुमाते मिक्सचर में अच्छे से लगा लेते हैं। इससे इसका टेस्ट जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। अगर आपके पास मिक्सचर नहीं है तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी ये टेस्टी लगता है खाने में। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करना। तो आज मेरी बेटी आपको टेस्ट करके बताएगी।
ये है मेरी बेटी, आज ये टेस्ट करके आपको बताएगी कि मैंने बनाया। सॉरी पाव भाजी नहीं, मसाला पाव। तो टेस्ट करके ये आपको बताती है कि कैसा। हम्म।
टेस्टी है।
और कुछ बोलो।
और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और इस पाव भाजी को बहुत मस्त है, तो आप इसे ज़रूर बनाना। मैं तो खा रही हूँ।